हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SOAM CLASSES में। दोस्तों, DELHI POLICE constable जिसका एग्जाम एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कराएगा, अट्ठावन सौ छियालीस पदों पर वैकेंसी निकाल दी गई है, जिसका आवेदन आज से स्टार्ट हो गया है। इस संबंधित हमने वीडियो अपने चैनल पर डाली है। अब हमें यह भी मिल रहा था कि अभ्यर्थी चाह रहे थे कि जो PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER हुआ है उसकी वीडियो बनाकर हमें मिले। तो PREVIOUS YEAR जो क्वेश्चन पेपर हुआ है एसएससी के द्वारा ऑनलाइन, क्योंकि अब सीबीटी टाइप एग्जाम होता है दिल्ली पुलिस के लिए, पहले आपका टेस्ट होगा तब आपका फिजिकल या मेडिकल होगा। तो कैसा प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आया था एसएससी के द्वारा लिए गया था, वो हम आपसे इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। देखिएगा, पूरा ऑथेंटिक पेपर है, कोई फर्जी पेपर नहीं है। इन द फॉलोइंग क्वेश्चन, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। निम्नलिखित प्रश्न में से आपको सही आंसर छांट कर लिखना था, अल्टरनेटिव शब्द बताना था। टुलिप का फ्लावर है तो लेडी फिंगर का क्या होगा? तो टुलिप फ्लावर से जोड़ा गया है, तो इस प्रकार आप लेडी फिंगर को वेजिटेबल से जोड़ोगे। और जो कैंडिडेट का आंसर है, कैंडिडेट ने इसके लिए कोई आंसर नहीं किया था क्योंकि हमने एक पेपर डाउनलोड किया था एक कैंडिडेट का, और जो करेक्ट आंसर था इसका वेजिटेबल एसएससी के द्वारा माना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें लिखा है कि flick F L I F L I C K को F A L D J M G बोलते हैं, तो ट्रिप को आप उस लैंग्वेज में क्या बोलेंगे? तो इसके जो राइट आंसर हो जाएगा क्यू जे एस यू, जो सेकंड नंबर आंसर है क्यू जे एस यू, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल कोडिंग है। नेक्स्ट प्रश्न है, in the following question select the related number from the given alternatives. चौंतीस को यदि ट्वेल्व और तो उनतीस को इस लैंग्वेज में क्या शब्द बोला जाएगा? निम्नलिखित प्रश्न का चार विकल्प दिए गए थे, तो चौंतीस को बारह से जोड़ रहे हैं तो उनतीस को किससे जोड़ेंगे? तो इसका राइट आंसर अट्ठारह होगा। और जो कैंडिडेट है, कैंडिडेट ने भी इसके लिए अट्ठारह ही आंसर किया है और इसका राइट आंसर भी अट्ठारह ही है। तो यह जो क्वेश्चन एसएससी के द्वारा पूछे गए हैं वही हम आपसे इस पेपर में डिस्कस करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करते। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राहुल एक्स रुपये तीन वर्ष के लिए वाई परसेंट की ब्याज दर पर निवेश किया, बारह वर्ष पर उसी समान धनराशि का ऐसे करके क्वेश्चन दिया गया है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा बी यानी एक अनुपात चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती? तो आप जानते होंगे अफगानिस्तान इसमें ऐसा देश है जिसमें सिंधु नदी प्रवाहित नहीं करती। भारत, पाकिस्तान तथा चीन से होकर ये बहती है। निम्नलिखित वितरण का माध्य क्या है? निम्नलिखित वितरण का जो माध्य है इसका राइट आंसर हो जाएगा बी यानी fifty three point four, fifty three point four इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, नीचे दिए गए प्रश्नों में दो कथन दिए गए हैं, उस कथन को आपको सत्य बताना था कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। कुछ पेन बिल्लियां हैं, सभी बिल्लियां बस हैं, सभी बसें बिल्लियां हैं, कुछ का इस करके दिया गया प्रश्न। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका फोर का बी हो गया, यानी कुछ बसें बिल्लियां हैं, फोर का बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक ऑक्सीजन परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर का बी, सिक्स इलेक्ट्रॉन।
नेक्स्ट प्रश्न, जीवों द्वारा जीने के लिए अधिक वंशवृद्धि के लिए बेहतर अनुकूल वातावरण बनने के लिए प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, प्राकृतिक चयन यानी नेचुरल सिलेक्शन। और देखिए दोस्तों, इस वक्त जो कोरोना वायरस चल रहा है उसमें भी यही कहा जा रहा है कि प्रकृति में वही जीवित रहेगा जो नेचुरल सिलेक्शन करेगा, यानी जिसे नेचुरल चाहेगी, नेचर चाहेगी, वो जिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 126 किलोमीटर घंटा की चाल से चल रही रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर की रफ्तार से, तो किस तरह का आंसर बनता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दो का बी यानी कि सोलह छः सौ मीटर। यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो का बी, यकृत में यूरिया का निर्माण होता है। दो का बी, यकृत में यूरिया का निर्माण होता है। और ये हमारे अपचे होते हैं, यानी जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं बॉडी में जो बचते हैं वो यूरिया होते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान को नवंबर 2015 में नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में दूसरे हवाई अड्डे की स्थापना करने के लिए अनुमोदित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर का बी यानी कि भिवाड़ी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित व्यंजक का मान क्या है? कोट वन है, इस तरीके से करके दिया गया है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा जीरो यानी कि ऑप्शन फोर का ए। नेक्स्ट है, चार मीनार का निर्माण निम्न में से किस रूप में व्यापक रूप से फैली बीमारी से बीमारी के उन्मूलन की याद दिलाने में किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी यानी कि प्लेग। चार मीनारी का निर्माण किस व्यापक रूप से फैली बीमारी के उन्मूलन यानी उसे जब हटा दिया गया था उसकी याद में किया गया था। नीचे दिए गए अंश को पढ़ें तथा उत्तरों को सही आंसर बताना था इसमें। तो कितने व्यक्ति काम पर जाने के लिए या तो ट्रेन या बस का प्रयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक का डी यानी कि चालीस। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़ें तथा दिए गए प्रश्न के उत्तर आपको देने हैं। कितने व्यक्ति काम पर जाने के लिए ट्रेन या बस दोनों का प्रयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी यानी कि दो। नेक्स्ट प्रश्न है, जीते गए अंश को पढ़ें तथा उत्तर देना था, जिसका राइट आंसर है केवल ट्रेन से जाने वाले व्यक्तियों की कुल संख्या, कुल व्यक्तियों की संख्या का कितने प्रतिशत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, राइट आंसर हो जाएगा आपका सी यानी कि बत्तीस परसेंट। इनमें से एक, एक सामाजिक सिद्धांत क्या है? कोई यह समझाने का प्रयास करता है क्यों समाज विभिन्न सामाजिक संस्थाओं के बीच संबंधों का ध्यान केंद्रित कार्य करता है कि समाज का निर्माण हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का ए, संरचनात्मक व्यवहारिकता। बहत्तर एक सौ आठ एक सौ अस्सी का में से एच सी एफ ज्ञात करना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका एक का डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक का डी। नेक्स्ट प्रश्न है, दुर्लभ सारे दुर्लभ साइबेरियाई सारस निम्नलिखित नियमित रूप से आया करते थे जो एक वैश्विक विरासत स्थल भी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर का सी, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, फोर का सी। आवर्त सारणी के न्यूनतम के प्रतिक्रियाशील तत्व कौन से हैं? न्यूनतम पूछा गया है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दो यानी उत्कृष्ट गैसें न्यूनतम क्रियाशील हैं। एक दुकानदार उन्नीस रुपये प्रति किलो की दर से चीनी बेचता है और उसे पाँच परसेंट की हानि होती है, दस परसेंट का लाभ कमाने के लिए उसे चीनी का बेचना होगा। तो इसका राइट आंसर दो का सी यानी कि बाईस रुपये।
यदि सेल्फ को बाईस सात छः ग्यारह सात से कोडित किया जाता है, लीव्स को क्या कोडित किया जाना है, सिंपल है, कोई नहीं है, आप समझ सकते हैं। वर्ड को केवल उसके नंबरिंग की गई है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का ए, यानी कि तेरह चार दो इक्कीस छः और अट्ठारह। पुलिस को Q L M R D V से कोडित किया जाता है, तो हॉस्पिटल को क्या कोड किया जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का डी, यानी I L T J G B O. Next प्रश्न आ रहा है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल से संबंधित प्रावधान वर्णित है। वित्तीय आपातकाल पूछा गया है तो वित्तीय आपातकाल के लिए है 360 यानी कि ए सी। प्रथम दो शब्दों के मध्य संबंध के आधार पर अनुपस्थित शब्द ज्ञात करें। कैट किटन है, डोंकी क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन का ए यानी कि फोर। दो धनात्मक पूर्णांकों का अनुपात तीन अनुपात चार है, उनका योग सत्तर है। प्रत्येक पूर्णांक में कितना अंक जोड़ा जाना चाहिए कि उसका अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो का बी यानी कि बीस। जब सीधे ऊपर की ओर फेंका गया एक पत्थर शीर्ष पर पहुंचता है तो इसका वेग त्वरण इस प्रकार पूछा गया आंसर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी यानी वेग शून्य हो जाता था, त्वरण लगभग दस मीटर सेकेंड स्क्वायर होता है। भारतीय पुरुषों की वाटर पोलो टीम ने एशियाई खेलों में किस वर्ष स्वर्ण पदक जीता था? करंट से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको कई देखने को मिलेंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी यानी 1951। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टीम 45 खेल जीतती है तो खेले गए जो खेले गए खेलों का 60% था, टीम ने कितने खेल खेले? इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन का बी यानी कि पिछहत्तर खेल। साइन ए यदि वन अपॉन रूट टू और कोस बी बराबर रूट तीन बाई टू हो तो ए प्लस बी का एंगल क्या होगा, ये पूछा गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का B seventy five degree. Next है न्यायाधीश निम्नलिखित में से किसे बीसीसीआई के नीति अधिकारी, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था उस समय का, एथिक्स ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इसका राइट आंसर है ए यानी कि न्यायाधीश ए पी शाह, न्यायाधीश ए पी शाह को इसे नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर एक तीव्र वायरल रोग जो मनुष्य के एक संक्रमित जानवर के काटने से फैलता है, हीमोफीलिया, कैंसर, रेबीज या ग्लासगो। देखिए रेबीज जो है आपका तीव्र वायरल रोग है जो कुत्ते के काटने से फेंक फेंक फैलता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। साठ एक सौ बीस तथा दो सौ पच्चीस का लेसे एलसीएम ज्ञात कीजिएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का बी, फोर का बी अट्ठारह सौ। नेक्स्ट है, नीचे दिए गई सारणी को पढ़ें तथा आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। एक कंपनी के तीन उत्पादों के पोषण जानकारी दी गई है। उत्पादन प्रति किलोग्राम किशमिश, उत्पादन अखरोट प्रति सौ ग्राम, उत्पादन बादाम प्रति दस ग्राम, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट ऐसे करके दिया गया है। तो उत्पादन बादाम में सोडियम फाइबर का कितना प्रतिशत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए यानी one point seven eight percent.
नेक्स्ट है, नीचे दी गई जानकारी को पढ़े तो दी गए प्रश्नों का उत्तर आपको देना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का ए, फोर का यानी twenty six point two seven percent, जिसमें उत्पादन अखरोट में प्रोटीन, उत्पादन किशमिश में फैट कितना प्रतिशत पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जिसमें दिया लिखा गया है, नीचे दी जानकारी को पढ़ें तो, तो सही आंसर आपको देना था। सभी उत्पादनों में औसत कार्बोहाइड्रेट तत्व ग्राम में कितना है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो होगा आपका तीन का बी यानी fifty eight point eight percent. जल शोधन में कौन सी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है, जल शोधन में पूछा गया है, तो जल शोधन में विपरीत परासरण या रिवर्स ऑस्मोसिस जिसे आप आर ओ भी बोलते हैं का प्रयोग किया जाता है। नीचे दिए गए वाक्य का आंसर दिए गए हैं, एक अर्थपूर्ण वाक्य बनाने के लिए इन अंशों को सही क्रम में चुनिएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी यानी कि क्यू एस पी आर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एम एस डोज के लिए प्रथम कंप्यूटर वायरस का औद्योगिक मानक नाम क्या था, तो इसका फोर बी यानी कि हो जाएगा इसका आंसर मस्तिष्क यानी ब्रेन, इसे बोलते हो राइट आंसर हो जाएगा। वे मेटल डिटेक्टर जिन्हें होकर हवाई अड्डों पर लोग गुजरते हैं, देखिए कंप्यूटर भी पूछा जाना था, वे मेटल डिटेक्टर जिनसे होकर हवाई अड्डों पर लोग गुजरते हैं वह किसके द्वारा संचालित होते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा सी फराडे नियम, फराडे नियम। परमाणु बम का आविष्कार किस करने वाले टीम का हिस्सा निम्नलिखित में कौन थे? परमाणु बम का आविष्कार करने वाले में Julius Oppenheimer, John Dalton, Robert Millikan. देखिए समझिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, जोनियस ओपनहीमर। और आप यह भी जानते होंगे अमेरिका के द्वारा प्रथम परमाणु बम जापान पर गिराया गया था, जिसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति की घोषणा हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला ने सौ रुपये दस वार्षिक वार्षिक दर से जमा किए, चक्र ब्याज की वार्षिक दर, इस तरह से क्वेश्चन दिया गया है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का बी यानी कि दो वर्ष। निम्नलिखित समीकरण को सही करने के लिए किन दो चिन्हों का परस्पर बदलना आवश्यक है, जरूरी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन का ए यानी कि जो आपका डिवाइडेशन है उस भाग के साइन को आप सबस्ट्रेट यानी घटा के साइन में बदल देंगे। नेक्स्ट है, अनिल विनय के दोगुना सक्षम है, यदि अनिल एक दिन का विनय की तुलना में बीस दिन पूरा कर सकता है, तो इस तरह का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का बी यानी कि तेरह पॉइंट तीन तीन दिन। अंतर्राष्ट्रीय और, और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जिसके द्वारा लॉन्च किया गया था वह है तीन का ए नरेंद्र मोदी, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन नरेंद्र मोदी। इसरो द्वारा निर्मित पहला विशिष्ट मौसम उपग्रह मैटसेट क्या है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैटसेट क्या है? भूसमकालिक उपग्रह, राइट आंसर आपका एक का ए हो जाएगा भूकालिक उपग्रह। माँ ने अपने बच्चों को अरविंद, बीनू और चित्रा को अनुपात इस करे कुछ धनराशि बांटी, यदि बीनू को इक्यावन रुपये मिले तो पूछा गया था चित्रा और अरविंद के द्वारा प्राप्त धनराशि क्रम से कितनी है, तो राइट आंसर टू का सी हो जाएगा यानी अड़सठ रुपये और चौंतीस रुपये।
यदि क्लाउड को आप X O L F W को कोडित करते हैं तो सनसेट को कैसे कोडित करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि H F M H V G. Next question है, भारत में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन का B, Ahmedabad. Space application centre SAC, देखो इसरो की बात नहीं कर रहे हैं वो। दिए गए भिन्नों को सही आरोही क्रम में लिखना था, इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर का बी, यानी पंद्रह अपॉन फोर्टी वन, तीन अपॉन सात, उन्नीस अपॉन पैंतीस, सात अपॉन ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने नवंबर 2015 में अपनी ब्रिटेन यात्रा के दौरान किस भारतीय दार्शनिक और सुधारक की प्रतिमा का अनावरण किया था? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बसवेश्वर। बसेश्वर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित वितरण की माध्यिका क्या है? तो इसकी माध्यिका जो हो जाएगी टू का सी, यानी कि फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव हो जाएगा राइट आंसर इसका। चोल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? चोल वंश के पूछे गए हैं, चोल वंश के जो अंतिम शासक कौन थे इसके बारे में पूछा गया तो राजा राजेंद्र चोल जो थे, राजा राजेंद्र चोल थर्ड, ये इनके अंतिम शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, त्रिभुज, एक त्रिभुज पी क्यू आर की भुजा मध्य बिंदु करके दिया गया है, तो सर्वाधिक संबंधित है इस तरह से क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक स्कूलों को शिक्षा के स्तर पर सुधार हेतु गंभीर प्रयास करने चाहिए तथा सभी सार्वजनिक स्कूलों को तुरंत पर देना कर देना चाहिए, इस तरीके से कुछ है जिसका आंसर होगा फोर का ए, यानी केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। तो दोस्तों इस तरीके से हमने कुछ क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं और पूरा पीडीएफ सौ क्वेश्चन का हम आपको पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, शेयर तथा सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।